जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor Gyan YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो की थंबनेल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज के इस वीडियो में हम किस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। आज के हमारे इस वीडियो का जो सबसे मेन टॉपिक है वो है Food Inspector, कि Food Inspector कैसे बनते हैं, Food Inspector बनने के लिए क्या एजुकेशनल Qualification चाहिए, क्या एज लिमिट क्राइटेरिया चाहिए, Selection process क्या होता है, क्या इसमें फिजिकल देना पड़ता है या फिर नहीं देना पड़ता, क्या यहाँ पर मेडिकल टेस्ट होता है या नहीं होता, और साथ ही साथ एक सबसे ज़्यादा मोटिवेशनल टॉपिक कि यदि हम Food Inspector बन जाते हैं तो हमें पहले महीने की कितनी सैलरी मिलेगी। इस तरीके से आपके दिमाग में Food Inspector को लेकर जितने क्वेश्चन चल रहे हैं, आपके हर एक क्वेश्चन का यहाँ पर आपको इस वीडियो में बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से जवाब मिलने वाला है। सबसे पहले बात की जाए, जैसे एक सब इंस्पेक्टर होता है, बिल्कुल इसी तरीके से Food Inspector होता है, जिसका काम होता है फूड डिपार्टमेंट में पुलिस को कंट्रोल करना। ठीक है, अब फूड डिपार्टमेंट क्या हुआ, जैसे हमें जो राशन में गेहूँ मिलते हैं, गवर्नमेंट गेहूँ बांटती है दो रुपए किलो के हिसाब से, ठीक है, फिलहाल में दाल भी बांट रही है, फिलहाल में नमक मिर्च भी बांट रही है, तो इनको कंट्रोल करने का काम कि ये सही ढंग से बट रहे हैं या नहीं बट रहे हैं, इनमें कहीं बेईमानी तो नहीं हो रही है, इन सभी को ध्यान रखने का काम कौन करता है, पुलिस इंस्पेक्टर करता है। ठीक है, पुलिस इंस्पेक्टर, इसके नीचे पूरी पूरी पुलिस फोर्स की टीम होती है और वो अपने खुद के एक सिस्टमेटिक तरीके से इसका ध्यान रखते हैं कि क्या सही ढंग से जो गवर्नमेंट की योजनाओं से जो फूड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो क्या लोगों तक सही ढंग से पहुँच पा रहा है या नहीं पहुँच पा रहा, क्या इसमें कोई बेईमानी तो नहीं हो रही है। इसके अलावा अलग-अलग तरीके से गवर्नमेंट फिलहाल में खाना बांट रही है, जैसे सुबह नाश्ता फ्री में बांटती है, फिर खाना बांटती है, फिर शाम को डिनर बांटती है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ पर फ्री में खाना पहुँचाया जाता है, लंगरों में खाना पहुँचाया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिस हैं जहाँ पर वहाँ के एम्प्लॉय के लिए खाना बनता है। तो ओवरऑल फूड से रिलेटेड जो सावधानी के जितने भी काम है कि क्या फूड को लेकर किसी तरीके कोई लापरवाही तो नहीं हो रही है, उसमें कोई बेईमानी तो नहीं हो रही है, इन सभी का जो ध्यान है वो Food Inspector ही रखता है। ठीक है, अब Food Inspector बनने के लिए एजुकेशनल Qualification क्या चाहिए? देखो, Food Inspector बनने के लिए जो एजुकेशनल Qualification है वो चाहिए ग्रेजुएशन। आपके पास कम से कम ग्रेजुएशन तो होनी चाहिए। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि ग्रेजुएशन कौन से सब्जेक्ट से, आपने चाहे बीएससी कर रखा हो, चाहे बी बीए कर रखा हो, चाहे बीकॉम कर रखा हो, चाहे बीएससी नर्सिंग कर रखा हो, चाहे बीटेक कर रखा हो, चाहे बीबीए कर रखा हो, चाहे बीसीए कर रखा हो, मतलब आपने चाहे किसी भी सब्जेक्ट से किसी भी टाइप की ग्रेजुएशन की डिग्री कर रखी है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो। यहाँ पर आपके पास केवल और केवल ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। उसमें कितनी परसेंटेज होनी चाहिए इसका भी यहाँ पर कोई किसी तरीके का क्राइटेरिया नहीं है। तो जिन कैंडिडेटों ने ग्रेजुएशन कर रखा है एक रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, तो वो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब जो Food Inspector की वैकेंसी है वो अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग तरीके से आती है। जैसे स्टेट गवर्नमेंट अपने खुद के लेवल पर Food Inspector की वैकेंसी निकालती है, ठीक है। इसके अलावा जो एडमिनिस्ट्रेटिव के जो एग्जाम होते हैं उनसे भी Food Inspector का सिलेक्शन होता है। एक एफसीआई का जो एग्जाम होता है उनसे भी Food Inspector का सिलेक्शन होता है। तो जो Food Inspector का जो सिलेक्शन है वो डिपेंड करता है, अलग-अलग तरीके से वैकेंसियां निकलती हैं अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग, तो उनके अकॉर्डिंग Food Inspector बनते हैं, ठीक है। अब यदि मैं एज लिमिट के क्राइटेरिया के बारे में डिस्कस करूं तो एज लिमिट के क्राइटेरिया में आपकी जो मिनिमम एज है वो 21 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी 28 साल होनी चाहिए। बाकी डिपेंड करता है कि वो वैकेंसी कौन से डिपार्टमेंट से निकल रही है, कौन से स्टेट से निकल रही है। बाकी मिनिमम एज तो 21 रहेगी रहेगी और जो मैक्सिमम एज है वो कम से कम 28 साल रहेगी। कुछ स्टेट होते हैं जो 31 साल तक भी Food Inspector के लिए एलिजिबल मान लेते हैं। बाकी ओबीसी के कैंडिडेटों को 3 साल की छूट मिलेगी, एससी एसटी के कैंडिडेटों को 5 साल की छूट मिलेगी। जो एज को लेकर जो कैटेगरी वाइज, अ, छूट मिली हुई है वो सभी यहाँ पर अप्लाई होंगे। यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फीमेल भी यहाँ पर एलिजिबल है और मेल भी यहाँ पर एलिजिबल है। Selection process की बात की जाए तो यहाँ पर आपका सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा। जैसे आप रिटन एग्जाम क्वालिफाई करोगे उसके बाद आपका <coughs> फिजिकल होगा, फिर आपका मेडिकल होगा। और यदि ये भर्ती Food Inspector की एडमिनिस्ट्रेटिव से निकलती है तो यहाँ पर आपका पहले प्री होगा, फिर मेंस होगा, फिर फिजिकल होगा और फिर आपका मेडिकल होगा, ठीक है। और देखो ये जो Selection process है ना ये भी डिपेंड करता है कि वो वैकेंसी किस स्टेट से और किस डिपार्टमेंट से निकली हुई है। बाकी बहुत ज़्यादा टफ Selection process नहीं होता यहाँ पर, बिल्कुल इजी। यदि आप सही ढंग से तैयारी करते हो तो यहाँ पर आपका अच्छे तरीके से सिलेक्शन हो सकता है। अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि यदि आप Food Inspector बन जाते हो तो आपको पहले महीने में कितनी सैलरी मिलेगी। सबसे ज़्यादा मोटिवेट करने वाला टॉपिक है। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और आपके जितने भी दोस्त हैं उन सभी के साथ एक बार जरूर शेयर करो। अब यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ कि यदि आप Food Inspector बनते हो तो आपका जो ग्रेड पे वो चौबीस सौ रुपये रहेगा, ठीक है। बेसिक पे अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये से शुरू होगा, लेवल 4 में ये जॉब आती है।
अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं पहले महीने की सैलरी, जो कि 2023 के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने जो डीए की रेट वो 2023 के अकॉर्डिंग कैलकुलेट किया है। और आप चाहे किसी भी स्टेट से हो, चाहे किसी भी स्टेट से Food Inspector की भर्ती निकले, कम से कम इतनी सैलरी तो मिलेगी ही मिलेगी, बाकी आपको इससे ज़्यादा ही मिल सकती है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो पहले महीने का आपका जो बेसिक पे वो अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये रहेगा। डीए फिलहाल में छियालीस परसेंट है, यदि मैं छियालीस परसेंट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करता हूं तो तेरह हजार दो सौ दो रुपये आपका क्या बन जाता है, डीए बन जाता है। एच आर ई यहाँ पर हमने अट्ठारह परसेंट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट किया है तो पाँच हजार एक सौ छियासठ रुपये आपका एच आर ए बन जाता है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस के है छत्तीस सौ रुपये मिलेंगे आपको, डी ए उन टी ए के आपको सोलह सौ छप्पन रुपये मिलेंगे और अदर अलाउंस के तौर पर आपको दो हजार रुपये मिलेंगे। तो इस तरीके से ये आपकी टोटल अर्निंग होगी। अब यहाँ पर आपकी सैलरी में कुछ कटौतियां भी होंगी, कुछ डिडक्शन भी होगा। सबसे पहले आपका एनपीएस कटेगा, जो कि आपकी बेसिक पे और डीए का दस परसेंट होगा, तो चार हजार एक सौ नब्बे रुपये का आपका एनपीएस कट जाएगा। सी जी ई जी I S के आपके एक सौ साठ रुपये कटेंगे, ठीक है। वो डिपेंड करता है जो डिडक्शन है वो डिपेंड करता है स्टेट के ऊपर। जैसे आप बिहार में Food Inspector बनते हो तो वहां पर आपको हजार रुपये मंथली मेडिकल अलाउंस मिलेगा। आप उत्तराखंड में लगते हो तो वहां पर भी आपको एक हजार रुपये मंथली मेडिकल अलाउंस के तौर पर मिलेगा। आप राजस्थान में लगते हो, उत्तर प्रदेश में लगते हो, मध्य प्रदेश में लगते हो तो आपका यहाँ पर मेडिकल अलाउंस मिलेगा नहीं, बल्कि आपका यहाँ पर मेडिकल के फैसिलिटी के तौर पर आपका कुछ अमाउंट कटेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत सैलरी में वेरिएशन आ सकता है। जहां पर मेडिकल अलाउंस मिलता है जैसे बिहार में, उत्तराखंड में, तो यहाँ पर आपको हजार रुपये मंथली एक्स्ट्रा मेडिकल अलाउंस के तौर पर मिलेंगे। बाकी के स्टेटों में जहां पर मेडिकल की फैसिलिटी गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है वहां पर मेडिकल अलाउंस नहीं मिलता, वहां पर सी जी जी I S के नाम से कटौती होती है। तो ये बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार पंद्रह सौ रुपये का ऊपर नीचे होगा सैलरी में, बाकी इतनी ही मिलेगी आपको। तो अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि पहले महीने की ग्रोस सैलरी बनी आपकी चौवन हजार तीन सौ चौबीस रुपए, जो कि एक बहुत ही अच्छा खासा अमाउंट है। अब हम सबसे मेन बात करते हैं यहाँ पर नेट सैलरी के बारे में, जो आपको पहले महीने में मिलने वाली है। तो यदि आप Food Inspector बनते हो तो आपकी जो पहले महीने की सैलरी है वो रहने वाली है प्यारे साथियों उनचास हजार नौ सौ चौहत्तर रुपए, जो कि एक बहुत ही अच्छा खासा अमाउंट है। बहुत अच्छी खासी जॉब है, डायरेक्टली आप इंस्पेक्टर बनने वाले हो और आपकी जो इंक्रीजमेंट वो भी बहुत अच्छे खासे तरीके से होगा सैलरी में। बेसिक पे हर साल तीन परसेंट बढ़ेगा, डीए साल में लगभग पाँच परसेंट से लेकर आठ परसेंट के बीच में बढ़ेगा। डीए वैसे साल में दो बार बढ़ता है, एक बार जनवरी में, एक बार जून और जुलाई में।
कितना बढ़ेगा ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट के ऊपर, लेकिन एवरेज पाँच परसेंट से लेकर आठ परसेंट के बीच में आपका डीए बढ़ेगा, ठीक है। और बहुत पावरफुल जॉब है, बहुत अच्छी खासी रेपुटेशन वाली जॉब है, प्रमोशन भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से होने वाला है। यहाँ पर सब इंस्पेक्टर बनोगे, फिर उसके बाद डायरेक्टली आप इंस्पेक्टर बन जाओगे। तो ओवरऑल सारा सब कुछ बहुत ही शानदार वाला सीन है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो एक बहुत ही परफेक्ट जॉब है ये, बहुत ही मैं इसको ए ग्रेड रैंक की post, A plus grade rank देना चाहूंगा जो Food Inspector है उसकी जॉब को। बाकी आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और आपके जितने भी दोस्त हैं उन सभी के साथ भी एक बार जरूर शेयर करो। आप चाहते हो कि मैं इसी तरीके से किसी दूसरे टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताओ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।